उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में रविवार को पूरे दिन तेंदुए की दहशत रही। यह एक घर में घुसे तेंदुए ने दो लोगों पर हमला कर उन्हें घायल कर दिया। घर में कई लोग मौजूद थे। तेंदुए की दहशत की वजह से ये लोग घर में ही फंस गए। सूचना के बाद वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने के बाद तेंदुए की तलाश शुरू कर दी गई, लेकिन ना जाने तेंदुआ चकमा देकर कहां निकल गया। हरदोई जिले के सांडी कस्बे में तेंदुए ने आतंक मचा दिया। पूरे दिन लोग अपने घरों में कैद रहे। यहाँ के रहने वाले सुनील कुमार के घर में तेंदुए बगल वाले घर से होते हुए प्रवेश कर गया। तेंदुए के आने की आहट भी उन्हें सुनाई नहीं दी। तेंदुए ने घर में मौजूद दो लोगों पर हमला कर उन्हें घायल कर दिया। तो तस्वीर में आप देख सकते हैं किस तरह से वहां पर तेंदुआ खुलेआम घूम रहा है। उसकी वजह से लोगों में काफी ज्यादा दहशत का माहौल भी देखने को मिला। वन विभाग को इसकी सूचना दी गई। हालांकि वन विभाग अभी तक तेंदुए को पकड़ नहीं पाई है, उसकी तलाश अभी भी की जा रही है। तो पूरे दिन तेंदुए की दहशत रही। एक घर में घुसे तेंदुए ने दो लोगों पर हमला कर उन्हें घायल कर दिया। घर में उस समय कई लोग मौजूद थे। तेंदुए की दहशत की वजह से ये लोग घर में ही फंस गए। सूचना के बाद वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। लोगों को सुरक्षित घर से बाहर निकाला गया और उसके बाद तेंदुए की तलाश शुरू की गई, लेकिन वन विभाग को सफलता हाथ नहीं लगी। तो हरदोई जिले के सांडी कस्बे में तेंदुए ने आतंक मचा दिया। लोगों में काफी ज्यादा डर का माहौल देखने को मिला।